आज हम बात कर रहे हैं loshu grid में उपायों की। अब उपाय क्या होते हैं या रेमेडीज क्या होती है। कभी भी जब आप loshu grid को बनाते हैं तो आप ऐसा महसूस करते हैं कि कुछ नंबर्स या एलिमेंट आपकी बॉडी में मिसिंग है, यानी कि कुछ एलिमेंट या नंबर्स जो आपके ग्रिड के अंदर मिसिंग है वह तत्व आपकी बॉडी में भी मिसिंग है। ओके, जैसा कि हमने शुरुआत में पढ़ा कि हर एक नंबर कुछ स्पेसिफिक, स्पेसिफिक क्या लेके बैठा है, एलिमेंट लेके बैठा है। Number three, number four and three, these are
Wood.
wood element. Okay, जब भी किसी भी नेटिव के पास वुड मिसिंग होता है, वुड क्या होती है? लकड़ी, और लकड़ी हमेशा ग्रोथ करती है, पौधे हमेशा ग्रो करते हैं। तो ऐसी कंडीशन में जब भी नेटिव के पास फोर एंड थ्री मिसिंग होंगे तो नेटिव की जिंदगी में क्या मिसिंग होगी? ग्रोथ मिसिंग होगी। जब भी नंबर फोर मिसिंग होता है तो ऐसी कंडीशन में नेटिव को सेविंग करने में इश्यूज आते हैं। नंबर फोर सेविंग अकाउंट को बताता है। यदि आप मेरा लोशो या आप सभी मेरा अगर लोगो भी चेक करते हो तो मैंने नंबर फोर की जगह पे एक बड़े पेड़ को लगाया हुआ है और नंबर थ्री की जगह पे मैंने एक छोटे पेड़ को लगाया हुआ है। नंबर फोर जो है वह रिप्रेजेंट करता है सेविंग्स को, big amount of saving. Number four rolling of money को भी रिप्रेजेंट करता है। तो यदि किसी नेटिव के पास नंबर फोर मिसिंग होगा तो ऐसी कंडीशन में रोलिंग ऑफ मनी उस नेटिव की ज़िंदगी में मिसिंग होगी। नंबर थ्री जो है वह लिक्विड इनकम को बताता है। अब लिक्विड इनकम क्या है? लिक्विड इनकम वह होती है जिनका रेगुलर का काम होता है। ओके, कुछ लोग क्या होते हैं, रेगुलर कमाते हैं और रेगुलर खाते हैं। जॉब भी नंबर थ्री में आती है।
ओके, तो कभी भी नेटिव के पास नंबर फोर या थ्री मिसिंग हो गई तो ऐसी कंडीशन में आप क्या-क्या रिकमेंड कर सकते हैं? यानी उस नेटिव के ग्रिड में वुड एलिमेंट मिसिंग है, राइट? ठीक है तपिंदर, राइट? तो ऐसे नेटिव को आप क्या रिकमेंड करेंगे? ऐसे नेटिव को आप बोलेंगे कि आप अपने जीवन में वुड को एनहेंस करें। अब वुड कैसे एनहेंस होगा? वुड को एनहेंस करने के लिए ऐसे नेटिव को आप बोलेंगे कि आप पांच मुखी रुद्राक्ष को धारण करिए। आप क्या बोलेंगे? पांच मुखी रुद्राक्ष को धारण करिए। पांच मुखी जो रुद्राक्ष होता है, जो रुद्राक्ष होता है वो देवगुरु बृहस्पति के सानिध्य में आता है, के अंडर आता है। पांच मुखी रुद्राक्ष कोई भी नेटिव पहन सकता है। तो वुड में से चाहे नंबर फोर मिसिंग है और चाहे नंबर थ्री मिसिंग है, ऐसी कंडीशन में आप पांच मुखी रुद्राक्ष को धारण करने के लिए बोलेंगे। साथ में यदि किसी नेटिव के पास फोर या थ्री दोनों में से कोई एक नंबर भी मिसिंग है, तब भी आप ये रुद्राक्ष दे सकते हैं। आप वुड के ब्रेसलेट भी रिकमेंड कर सकते हैं, आप पांच मुखी रुद्राक्षी माला रिकमेंड कर सकते हैं, आप तुलसी माला रिकमेंड कर सकते हैं, आप वुड के पेन को रिकमेंड कर सकते हैं। ओके, आप की चेन जो वुड की होती है उनको रिकमेंड कर सकते हैं, जो लकड़ी की बनी हुई होती है। यानी कि उस नेटिव के जीवन में जो ज़्यादातर जो ज़्यादातर चीज़ें होंगी वो आप किस चीज़ की पहनाएंगे या देंगे? वुड की, राइट। हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखें कि जब भी कोई भी क्लाइंट if nonveg eater है या नॉनवेज खाता है तो उस क्लाइंट को अवॉइड करना है खाना खाते वक्त वुड की माला पहने हुए। वैसे तो रिकमेंडेड है ही नहीं कि अगर आप पांच मुखी रुद्राक्ष की माला या तुलसी माला धारण करते हैं और आप नॉनवेज खाते हैं तो ऐसी कंडीशन में नेटिव की ग्रोथ मेरे हिसाब से नहीं होनी चाहिए। तो पहले आपको अवॉइड ही करना पड़ेगा, क्योंकि आध्यात्म का, धर्म का पहला रूल यही है कि आप सबसे पहले हिंसा करना छोड़ दें। जैनिज्म का मेन मूल रूप क्या है? अहिंसा परमो धर्म।
शायद मेरे प्रोनाउंस में प्रॉब्लम हो सकती है लेकिन मेरे मीनिंग में नहीं, राइट। तो अहिंसा जो व्यक्ति करता है उसके जीवन में से ग्रोथ एलिमेंट खत्म हो जाता है, राइट। सभी को क्लियर है यहाँ तक? अभी हम ग्रिड को खोलते हैं, ग्रिड को बनाते हैं, राइट। अभी आपको ग्रिड के साइड में लिख लेना है कि ये कौन-कौन से एलिमेंट को बताते हैं। वुड के लिए मैं डब्ल्यू लिख रहा हूँ, राइट, ओके, मैंने डब्ल्यू लिख दिया है। अर्थ एलिमेंट के लिए मैं ई लिख रहा हूँ। तो अब ऐसी कंडीशन में जिस भी नेटिव के पास, सॉरी 492 आएगा यहाँ पे, ओके, जिस भी नेटिव के पास क्या होगा, 2 5 8 में से कोई भी नंबर मिसिंग होगा, यदि किसी नेटिव के पास 2 5 8 में से कोई भी नंबर मिसिंग होगा तो ऐसी कंडीशन में नेटिव की स्टेबिलिटी में प्रॉब्लम आएगी। क्या आएगी? अनस्टेबिलिटी या इंस्टेबिलिटी जिसे बोला जाता है वह आ जाएगी। ओके, तो ऐसी कंडीशन में यदि किसी के पास तीनों मिसिंग है या कोई एक मिसिंग है या कोई दो है, तब भी आप स्फटिक की माला धारण करने के लिए बोलेंगे। 2 5 8 में आप क्रिस्टल की माला भी पहना सकते हैं और बैंड भी पहना सकते हैं। तपिंदर आप लिख क्यों नहीं रहे? ओके, तो बैंड पहनाया जा सकता है। सभी को मैंने म्यूट कर दिया है, आप सिर्फ चैट यूज कर सकते हैं। ओके, अब मेटल एलिमेंट के लिए मैं सारी रेमेडीज को दोबारा रिपीट करूंगा, तो नो इशू, जिसका जो रहा है उसे दोबारा रिपीट करके आप सभी को बता दिया जाएगा। Number 7 and 6, these are metal element. Okay, number 7 silver element को बताता है, नंबर 6 गोल्ड एलिमेंट को बताता है। यहां पर नंबर 7 जो है अगर वह मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में आप क्या कर सकते हैं, अपने हाथ में सिल्वर का कड़ा पहन सकते हैं या कोई भी सिंपल मेटल की घड़ी पहन सकते हैं। यदि नंबर सिक्स मिसिंग है, यह सिल्वर प्लेटेड भी आप डाल सकते हैं, या नंबर सिक्स अगर मिसिंग है, इसके opposite other hand if number six is missing, तो ऐसी कंडीशन में आप गोल्डन प्लेटेड वॉच को पहनेंगे या आप गोल्ड का कड़ा भी पहन सकते हैं। बेसिकली फेंगशुई क्या रिप्रेजेंट कर रही है यहाँ पे, या loshu grid क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो चीज हमें दिखती है या जो चीज हमें रिफ्लेक्ट करती है वही चीज हमारे पास फिर से आती है। तो आप गोल्डन प्लेटेड वॉच को जब पहनेंगे तो वो बताएगी या उस चीज को अट्रैक्ट करे, करेगी कि आप एक ओरिजिनल वॉच या गोल्डन वॉच की तरफ जाएं, उसको रीच करें, राइट। तो नंबर सेवन एंड सिक्स के लिए अगर दोनों ही नंबर मिसिंग है किसी नेटिव के पास, तो आप एक कस्टमाइज वॉच बनवा सकते हैं। अगर कस्टमाइज वॉच नहीं बनवा पा रहे तो दोनों के मिक्स मेटल की भी वॉच आती है, सिल्वर चेन और गोल्ड प्लेटेड लेकर उनको मिक्स करवा के भी आप पहन सकते हैं। नहीं तो आप साथ में कड़ा सिल्वर का या गोल्डन गोल्डन प्लेटेड वॉच भी डाल सकते हैं। It's up to you, आप अपनी सुविधा के अनुसार पहन सकते हैं। ओके, अब बहुत सारे लोग जिनके पास नंबर सेवन या सिक्स पूरा ही मिसिंग होता है, उनको घड़ी पहनने का शौक नहीं होता। ओके, थर्टी से सिक्सटी परसेंट लोग सेवन सिक्स जिनके पास मिसिंग होगा तो वो घड़ी पहनते ही नहीं है, चेन वाली। ओके, अब नंबर नाइन के लिए कुछ रेमेडीज है। नंबर नाइन किस एलिमेंट को बताता है? नंबर नाइन को बताओ कौन से एलिमेंट को बताता है चैट में फटाफट। गुड, बाकी fire, okay good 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 good, सभी कह रहे हैं फायर एलिमेंट को, राइट। तो आपने बहुत सी मूवीज में देखा होगा या बहुत सारे शास्त्रों में पढ़ा होगा कि हमारे लोग लाल सिंदूर का टीका लगाते हैं, राइट।
क्लियर? लगाते हैं। अब क्या होता है, लाल कलर रिप्रेजेंट करता है फायर एलिमेंट को। ओके, रेड कलर जो होता है वो फायर एलिमेंट को रिकमेंड करता है या रिप्रेजेंट करता है। जब भी नेटिव, जब भी किसी राजा को युद्ध पे जाना होता था तो वो हमेशा लाल टीका लगा के जाता था ताकि फायर एलिमेंट एक्टिवेट हो जाए। तो आप क्या करेंगे, नंबर नाइन इफ मिसिंग होगा तो आप माथे पे लाल सिंदूर का टीका लगा सकते हैं। ओके, ऐसी कंडीशन में आप लाल कलर के कपड़ों को भी धारण कर सकते हैं कभी-कभी। साथ में हमें रक्षा सूत्र पहनाया जाता है, हमें रक्षा सूत्र पहनाया जाता है हवन के समय, लाइक दिस, रेड कलर का रक्षा सूत्र पहनाया जाता है हिंदुइज्म में। तो आप लाल कलर का रक्षा सूत्र भी पहन सकते हैं। ओके, पंडित जी बांधते हैं ना, मंत्र बोलते हैं और बांधते हैं, तो आप उनको भी पहन सकते हैं। अगर नंबर वन मिसिंग है, नंबर वन किस एलिमेंट को बताता है? शाबाश, नंबर वन वाटर एलिमेंट को बताता है, जल तत्वों को बताता है। एक्चुअली फेंगशुई में जो वाटर एलिमेंट की शेप होती है वो फ्री शेप होती है, कुछ ऐसी शेप होती है उसकी। ओके, जो मैंने ऐसा बनाया, ओके, वेवी सी शेप होती है। अगर मैं प्रैक्टिकली आपको बताऊं इन फेंगशुई रूल, जो नंबर वन का कलर है ना, उसको ब्लैक भी लिखा और ब्लू भी, क्योंकि समुंदर के तल में अंधेरा ही होता है। ओके, क्लियर? अगर आप इसको ग्रह से ना जोड़े तो, फेंगशुई के हिसाब से loshu grid को ढंग से समझे तो। ओके, चलिए, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, नंबर वन मिसिंग होगा तो आप अपनी बॉडी में वाटर एलिमेंट को बढ़ाएंगे। क्या करेंगे? वाटर एलिमेंट को बढ़ाएंगे। तो जितना हो सके पानी को पिए, पानी की बोतल हमेशा अपने पास रखें।
यहाँ पे मैं वैदिक रेमेडीज को और बेसिक रेमेडी को जोड़ देता हूँ। इफ नंबर वन मिसिंग रहता है तो ऐसी कंडीशन में आप सूर्य देव का बीज मंत्र भी कर सकते हैं, ओम घृणी सूर्याय नमः, ईस्ट डायरेक्शन में मुंह करके, क्योंकि सूर्य की डायरेक्शन ईस्ट है। ओके, क्लियर? यहाँ तक सभी स्टूडेंट को आई थिंक क्लियर होगा, हो गया होगा। अब साथ में 258 की रेमेडी को दोबारा रिपीट करने के लिए बोला होगा। 258 जो ये रेमेडी है ये अर्थ एलिमेंट को बताती है। किसको बताती है? अर्थ एलिमेंट को। तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है? स्फटिक की माला को धारण करना है। क्या करना है? स्फटिक की माला को धारण करना है। अब ये थी रेमेडीज जो आपको हर किसी को देनी है। अब मैं कुछ लोगों को उपाय करने के लिए या दान करने के लिए क्यों मना करता हूं, क्यों मैं अवॉइड करता हूं कि आप डोनेशन ना करें न्यूमरोलॉजी से। देखिए, वैदिक Astrology में एक टर्म आती है जहां पर प्लेनेट अच्छे या बुरे, योग कारक या मारक जिनको निकाला जाता है। अब वहां पे एक कंडीशन अप्लाई होती है, यदि कोई प्लेनेट आपकी कुंडली में मारक है तो आपको उस प्लेनेट को दान से कमजोर करना है। कमजोर मीन्स उसकी चीज का डोनेशन करना है या उसे डोनेशन देके उस देवता को, उस प्लेनेट को बनाना है। और जो प्लेनेट आपका योग कारक है उस प्लेनेट का डोनेशन कभी नहीं होता। उस प्लेनेट की हमेशा पूजा की जाती है क्योंकि वह योग कारक प्लेनेट है। वह अपनी दशा अंतर्दशा में आपको पॉजिटिव रिजल्ट देगा। अब यहाँ पे प्रॉब्लम ये स्टार्ट हो जाती है बहुत सारे लोगों के द्वारा, इफ किसी के पास ट्रिपल नाइन या फोर नाइन है तो वह डोनेशन करना स्टार्ट कर देता है। क्योंकि न्यूमरोलॉजिस्ट अगर वैदिक Astrology को जानते हुए मिले तो अच्छा है, क्योंकि ज़्यादातर न्यूमरोलॉजिस्ट वैदिक Astrology को अभी तक नहीं जानते क्योंकि वो न्यूमरोलॉजी प्रैक्टिस करते हैं। अगर वह वहां उस सिचुएशन पे मंगल के डोनेशन नंबर नौ को देख के करवाना स्टार्ट कर देंगे तो ऐसे नेटिव का मंगल जो है योग कारक है, जिसने उसे अच्छे हाउसेज का मालिक होके अच्छी चीजों का फायदा देना है, वह अपनी दशा अंतर्दशा में नहीं दे पाएगा।
ओके, तो हर एक प्लेनेट का डोनेशन या धारण करना नहीं किया जा सकता। प्रैक्टिकली अप्रोच ये है, इसलिए मेरी तरफ से अवॉइडेशन होती है, अवॉइड किया जाता है कि आप न्यूमरोलॉजी से किसी भी चीज का दान करना ना स्टार्ट करें। हाँ, मिसिंग नंबर के लिए आप धारण कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एलिमेंट बेस्ड रेमेडीज होती हैं और जो चीजें आपको धारण करने के लिए बोली गई हैं वो चीजें आपको नुकसान नहीं करती कुछ हद तक, एलिमेंट के हिसाब से। यहाँ तक सभी स्टूडेंट को क्लियर है? स्मृति, आप मुझे ओके का मार्क भेज सकते हैं। अगर किसी स्टूडेंट की कोई क्वेरी है तो वह चैट में लिख सकता है। I am waiting, मैं वेट कर रहा हूँ। जैसा कि हमने रेमेडीज़ के बारे में पढ़ा, लेकिन कुछ कॉम्बिनेशन खराब भी हो जाते हैं, लाइक एट एंड फोर, जिनका मूलांक भाग्यांक आठ और चार है या आठ और दो है या आठ और एक है। अब इसका उपाय क्या हो, क्योंकि ये these are anti numbers, right. तो ऐसी कंडीशन में क्या करेंगे, घर में श्री यंत्र और रुद्र यंत्र आप स्थापित करवा सकते हैं। क्या क्या कर सकते हैं, श्री यंत्र एंड रुद्र यंत्र। श्री यंत्र पर कुमकुम का या कुमकुम से अभिषेक भी करवा सकते हैं। हर व्यक्ति इनकी पूजा कर सकता है, क्योंकि भगवान शिव हमेशा फैमिली को बताते हैं, फैमिली को दिखाते हैं। एक स्पेशल रेमेडीज है, रेमेडी है वन एंड एट के कॉम्बिनेशन वालों के लिए। जिस भी नेटिव की कुंडली में, ग्रिड में मूलांक एक और भाग्यांक आठ का कॉम्बिनेशन बनता है या मूलांक आठ भाग्यांक एक बनता है, तो ऐसी कंडीशन में आप दाहिनी कलाई पे हरे रंग के धागे को तीन बार ट्विस्ट करके पहने, तो वन एंड एट का कॉम्बिनेशन कुछ हद तक ठीक ठाक रिजल्ट देगा। ओके, अगर किसी नेटिव के पास नंबर सिक्स मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में नेटिव को रोज क्वार्ट्स आप पहना सकते हैं, रोज क्वार्ट्स ब्रेसलेट पहना सकते हैं। यदि किसी नेटिव की ग्रिड आपके पास आती है और वो कहते हैं कि सर हमारी मैरिड लाइफ में इश्यूज हैं, अटैचमेंट नहीं है, तो भी आप रोज क्वार्ट्ज पति पत्नी दोनों को दे सकते हैं। हम मेरे टीचर कहते थे हमेशा ही, अगर किसी बच्चे में कॉन्फिडेंस की कमी है, अगर किसी बच्चे में कॉन्फिडेंस की कमी है तो उसको टाइगर आई का ब्रेसलेट आप पहना सकते हैं। आगे चले। हम्म। यदि हम कहीं ट्रैवल करते हैं, फॉर एन एग्जांपल हम कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, तो कई बार हमें वहाँ पर नींद नहीं आती, वहाँ का ओरा समझ में नहीं आता, या हमारी बॉडी उस माहौल को एक्सेप्ट नहीं कर पाती, जिसकी वजह से हमें कुछ नेगेटिव फील होता है। बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता है, तपिंदर राइट, होता है ऐसा। तो ऐसी कंडीशन में ब्लैक टर्मलिन पहन सकते हैं। वास्तु विजिट पे जाएँ तब भी ब्लैक टर्मलिन पहन के जाएँ। मेरे अध्यापक कहते थे, मेरे टीचर, मेरे गुरु कहते थे कि जिस भी नेटिव को एमेथिस्ट एक स्टोन होता है, जिस भी नेटिव को शराब या किसी चीज़ की एडिक्शन है तो उसमें एमेथिस्ट स्टोन पहनाया जा सकता है छुड़वाने के लिए। अब हम बात करते हैं वैदिक उपायों की, क्योंकि कहीं ना कहीं नंबर्स प्लैनेट से जुड़े होते हैं शैलेडियन numerology में, तो वहाँ पे प्लैनेट्स को यूज करके भी हम कुछ बेसिक उपाय कर सकते हैं। ओके, अगर नंबर वन मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में आप नंबर वन के लिए सूर्य उदय से पहले या सूर्य सूर्य उदय होते समय अपने माथे पर तिलक जरूर लगाएँ। पिता से गोल्ड का सिक्का या चांदी का सिक्का लेके रख सकते हैं। अगर नंबर टू मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में नेटिव चांदी के गिलास में या ग्लास में पानी पिए। माता से यानी कि मदर से चांदी का सिक्का लेके अपने पास रखें।
नंबर थ्री अगर मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में गुरुओं की दी हुई चीज को संभाल के रखें। नेटिव शिखा भी रख सकता है। शिखा क्या होती है? आपने पंडित जी वगैरह को देखी होगी, एक चोटी वो रखते हैं, तो नेटिव वो शिखा भी रख सकता है। नंबर फोर मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में जो आपका ड्राइवर होता है, जो आपके स्वीपर होते हैं, जो आपके लिए काम करते हैं, जैसे घर में काम करने वाली फीमेल आती है, हाउस हेल्पिंग स्टाफ जो होता है घर का, उसको आप कुछ ना कुछ गिफ्ट्स दे सकते हैं, कोई ज़रूरत की चीज़ दे सकते हैं। हालाँकि ये दान में काउंट होगा, लेकिन यदि उनकी ज़रूरत की चीज़ मिल जाए और उनके फेस पे स्माइल आ जाए तो उसकी वजह से नंबर फोर की जो मिसिंग की क्वालिटीज़ हैं वो ख़त्म हो जाएँगी और आपको एक पॉजिटिव रिजल्ट मिल सकता है। नंबर फाइव यदि मिसिंग है तो अपनी बहन से ग्रीन कलर का धागा अपनी कलाई पे बंधवाएँ। ग्रीन कलर का धागा अपनी कलाई पे अपनी बहन से बंधवाएँ। ओके। जिस स्टूडेंट का कुछ रह जाता है वो जैसे ही सारे रेमेडीज होंगी उसके लिए जगह छोड़ दे, हम लिखवाते जाएँगे। ओके। साथ में ग्रीनरी या ग्रीन प्लांट्स अपने आसपास रखें। मेल के लिए राइट हैंड होता है जी और फीमेल के लिए लेफ्ट हैंड। ओके। तो जो धागा आपको बंधवाना है वो मेल राइट पे बंधवा ले और फीमेल लेफ्ट पे। Okay. Number six, number six missing है तो ऐसा बंदा, ऐसा नेटिव ऑर्गेनाइज्ड नहीं रह पाता। तो ऐसी कंडीशन में नेटिव को परफ्यूम का यूज़ करना चाहिए, अपने कपड़ों को प्रेस करके पहनना चाहिए, गोल्डन प्लेटेड वॉच को पहनना चाहिए।
Number seven, number seven अगर आप वैदिक न्यूमरोलॉजी की बात करें तो नंबर सेवन रिप्रेजेंट करता है सन्यासियों को। ओके, तो सेवन अगर मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में सन्यासियों का निरादर ना करें। <clears throat> सॉरी, सन्यासियों का निरादर ना करें, उनकी हमेशा इज्जत करें, उनका आशीर्वाद लें और कुत्ते को खाना खिलाएं। कुत्ते को खाना खिलाएं, कुत्ते को रोटी दें, धमकाएं ना। ओके, number eight, number eight भी कहीं ना कहीं सेवादारों को बताता है, हाउस हेल्पिंग स्टाफ को बताता है। तो उनकी हेल्प करें, उनको ज़रूरत की चीज़ें दें, मज़दूरों को कुछ ना कुछ खिलाते रहें, उनकी ज़रूरतें पूरी करते रहें। नंबर नाइन इफ मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में आप छोटे भाई बहन से अपने हाथ पे, भाइयों से, छोटे भाई से या बहनों से अपने हाथ या कलाई पे मोली बंधवाए। क्लियर? कुछ बेसिक फेंगशुई की रेमेडीज बता देता हूँ आपको। देखिए, नंबर वन वाटर एलिमेंट को बताता है, जल तत्व को, और जो उसकी डायरेक्शन आती है वो नॉर्थ डायरेक्शन आती है। ओके, इफ अगर किसी के पास नंबर वन मिसिंग है, अगर किसी के पास नंबर वन मिसिंग है तो फेंगशुई की शॉप से, जो फेंगशुई के आइटम्स सेल करते हैं, आपको एक शोवर लेके आना है जो चलता रहता है। आपने देखा होगा शोर होते हैं, वो चलते रहते हैं, छोटे छोटे, उनमें पानी चलता रहता है। तो आपको वो नॉर्थ डायरेक्शन में प्लेस कर सकते हैं। Okay, number seven and six missing है तो विंड चाइम्स लगा सकते हैं।
किसी भी डायरेक्शन में, अगर चाहें तो वेस्ट में भी लगा सकते हैं, अगर आप चाहते हैं तो घर में बस वो बजनी चाहिए, उसकी साउंड की वेव आनी चाहिए। ओके, लेकिन वो वाली नहीं जो दिल्ली सदर बाजार से मिलती हैं, प्रॉपर विंड चिम्स फेंगशुई की शॉप से, सदर बाजार वाली नहीं। ओके, और जो उसमें रोड्स होनी चाहिए या तो फाइव होनी चाहिए या थ्री होनी चाहिए या सिक्स होनी चाहिए। ओके, नंबर नाइन अगर मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में साउथ डायरेक्शन में आप रेड कलर का बल्ब लगाएँ जो हर समय चलता रहना चाहिए। अगर वुड एलिमेंट में से कोई भी नंबर मिसिंग है तो फेंगशुई के हिसाब से ईस्ट डायरेक्शन में, जो कि नंबर थ्री की बनती है, तो आपको वुड यानी कि plants, jade plant, snake plant या कोई भी ऐसा प्लांट जो बेल रूपी शेप में बढ़ता है, यानी कि जो वुड एलिमेंट को बढ़ाता है, वह आप ईस्ट डायरेक्शन में लगा सकते हैं। अगर टू फाइव एट में से कोई भी नंबर मिसिंग है तो ऐसी कंडीशन में आप सिरेमिक की विंड चेम्स लगा सकते हैं, घर में कहीं पे भी, रूम में भी लगा सकते हैं और डायरेक्शन देख के लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। सिरेमिक की विंड चेम्स आती हैं, मिट्टी से बनी हुई, वो अर्थ एलिमेंट को पूरा कर देती हैं। अगर आपके ग्रिड में स्पेशल नंबर फाइव ही मिसिंग है तो जो मिडल नंबर फाइव का कलर होता है वो येलो होता है, तो आप घर के मिडल में, नंबर फाइव ब्रह्म स्थान में आता है, तो घर के मिडल में येलो कलर का बल्ब या जूमर जरूर लगाएँ। अगर किसी के पास नंबर फाइव मिसिंग है तो ऐसे नेटिव के डाइजेशन में इश्यूज या उनके घर में मिसकैरेजेस की समस्याएँ या पेट के ऑपरेशन की समस्याएँ बनी रहती हैं। तो ऐसी कंडीशन में येलो कलर का बल्ब या झूमर जरूर लगाएँ, बल्ब या झूमर जरूर लगाएँ। साथ में घर के जो मिडल है, जहां पे वास्तु पुरुष की नाभि होती है, उसको हमेशा क्लियर रखें, वहां पर बार बार पैर ना आए। वहां पर आप कोई टेबल रख सकते हैं, वहां पर कभी भी कोई भी गंदगी हमने नहीं रखनी।
ना ही वहाँ पे चप्पल जूतों को उतारना है। ओके, ये कुछ बेसिक रेमेडी है फेंगशुई की जो मैंने रेमेडीज आपको बतानी थी। साथ में मैंने आपको वैदिक रेमेडीज को बताया और loshu grid की कुछ रेमेडीज को भी शेयर किया।